NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक खास कार्यक्रम लेके आए हैं हमारे आज़ाद हिंदुस्तान के एक बहुत ही भयानक घटना की 35वीं एनिवर्सरी पर। ये मेरे खुद के पत्रकारिता के ज़िंदगी के भी शुरुआती दिनों की घटना है। जी, मैं बात कर रहा हूँ मेरठ 87 की दंगों की बात, जो सबसे बड़े जो हादसे हुए थे hashimpura और maliyana लोकेलिटीज़ हैं मेरठ के। 22 और 23 मई 1987 को वहाँ एक तरह से बहुत बड़ा मैसकर हुए थे अलग-अलग। तो हम उसके बारे में बात करेंगे। हमारे साथ हैं Qurban Ali जी, जो मेरे साथ के पत्रकार हैं, उस समय भी ये रिपोर्टिंग कर रहे थे। और अभी कुर्बान भाई को बुलाने का मूल कारण ये है कि maliyana के जो मैसकर हुआ था उस पर इनकी केस अभी भी पिछले साल इन्होंने फाइल की थी इलाहाबाद हाई कोर्ट में। उसमें अभी भी जो कहते हैं कि प्रो, जो प्रोबेबली कहा जाता है कि तारीख पे तारीख पे तारीख पड़े जा रही है। हालांकि इनके इंटरवेंशन से hashimpura में हम लोगों को रिलीफ मिला था। उम्मीद करते हैं कि आगे चल के हिंदुस्तान की जुडिशरी maliyana में भी जो विक्टिम्स थे और जो सर्वाइवर्स हैं उनको रिलीफ मिलेगी और जिन लोगों ने वो हादसे में जो मैसेकर में शामिल हुए थे, जिनमें से जो भी जिंदा हों, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। तो कुर्बान भाई, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए धन्यवाद।
शुक्रिया।
एक तरह से ये हम लोगों के आज का जो कार्यक्रम है मेरे और आपके मेमोयर्स का भी हिस्सा है।
यकीनन।
आज से 35 साल पहले हम आप अलग-अलग अखबारों के मैगजीन्स के लिए काम कर रहे थे, लिख रहे थे। मेरठ का अप्रैल के महीने से लेके जून तक एक बहुत लंबा दंगों का दौर चला था। ये वो एक मेजर कम्युनल riots का फेज था जब अयोध्या का मुद्दा आ जाने के बाद पहली इस स्केल पे कम्युनल riots हमको देखने को मिल रहे थे। दिल्ली में उसके पहले एक मेजर प्रोटेस्ट हुआ था जिससे लोग वापस जा रहे थे। पूरा एक तरह से बैकड्रॉप ऑफ बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि मूवमेंट का जो बैकड्रॉप था वो हमको पहली बार देखने को मिला था और उस पे पॉलिटिकल रिएक्शंस, अलग-अलग चीज़ें 1987 एक तरह से पूरा हिंदुस्तान की राज, राजनीति को एक नए दिशा में ले जा रहा था। राजीव गांधी की सरकार क्रम्बल करने लगी थी, वीपी सिंह उभरने लगे थे, जन मोर्चा इसी दौरान मेरठ के दंगों के दौरान ही उसकी आ, आ, उसको बनाया गया था।
बना था।
और ठीक इसी दंगे के बीच में हरियाणा में विधानसभा चुनाव भी हुए थे, जहां भारतीय जनता पार्टी के साथ देवी लाल के लोकदल की अलायंस थी और वो बाद में जाके कोalition पार्टनर भी बने थे। तो बहुत ही डिसाइसिव दौर था। तो हम बात शुरू करते हैं सबसे पहले तो कि आपका केस maliyana पे किस दौर पे है और आप क्या उम्मीद कर रहे हैं?
नीलंजन जी, सबसे पहले तो आपका और NewsClick का शुक्रिया कि आपने आज़ाद हिंदुस्तान के एक ऐसे नरसंहार को जिसके 35 साल पूरे हुए हैं याद करने की कोशिश की, जिसे आम तौर पे जो हमारा सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें उसकी ज़्यादा चर्चा नहीं होती।
जी।
लेकिन जो बात आपने कही कि जो हमारे केस की क्या नौइयत, आप जानते हैं, आपने बताया भी कि अप्रैल से लेकर के जून तक 3 महीने मेरठ में दंगे हुए।
जी।
दंगे होते हैं, hindu muslim दंगे होते हैं, लेकिन आ, ये जो 22 और 23 मई को मेरठ में हुआ वो दरअसल दंगे नहीं थे, हाँ, वो एक नरसंहार था, स्टेट स्पॉन्सर्ड, और उसमें स्टेट की सीधी भूमिका थी।
जी। इसको हम दंगा नहीं कह सकते।
और 22 मई को hashimpura इलाके से एक 50 ऐसे मुस्लिम नौजवानों को जो हट्टे कट्टे थे, तंदुरुस्त थे, निकाला गया, छांटा गया और फिर उन्हें पहले गंग नहर पे और बाद में हिंडन नदी में जाकर के मार दिया गया। उस मामले में
इस पूरा ऑपरेशन को प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबल से, जिसको पीएसी कहते हैं, वो इन्वॉल्व थी और maliyana में भी पीएसी ही इन्वॉल्व थी।
पीएसी कहते जी, लेकिन इसमें एक और जो बात थी ख़तरनाक, वो ये कि सेना की मौजूदगी में ये काम अंजाम दिया गया, क्योंकि वो जब अरेस्ट हुई थी hashimpura से तो सेना वहाँ मौजूद थी।
जी। जी।
अगर तस्वीरें हमारे साथी प्रवीण जैन हैं, उन्होंने उस वक्त की, तो आप देखेंगे कि सेना की मौजूदगी में उन लोगों को गिरफ़्तार किया गया और फिर ले जा कर के मारा गया।
हम्म।
तो आज़ाद हिंदुस्तान में वो जुडिशल कस्टडी का सबसे बड़ा नरसंहार था।
हम्म।
लेकिन उसमें उस वक्त गाज़ियाबाद में एसपी विभूति नारायण राय थे, जो बहुत अपराइट पर्सन है, और अब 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 नहीं, hashimpura में वो नहीं थे, maliyana में हैं।
जो आपके को लिटिगेंट थे hashimpura केस में और इस केस में भी हैं, maliyana में।
तो उन्होंने वहाँ इन दोनों मामलों की, क्योंकि ये उनके जुरिस्डिक्शन में हुआ था, एफआईआर दर्ज कराई थी, गंग नहर की भी और हिंडन नदी की भी, जो थाना लिंक रोड मकनपुर गांव में हुआ था।
हम्म।
और उस मामले को भी अब से 4-5 साल पहले तक वो चला मामला, 30-31 बरस बाद दिल्ली की तीस हज़ारी अदालत ने उसमें सभी मुलजिमों को बरी कर दिया, लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने 2018 में 16 दोषी पुलिस वालों को सज़ा सुनाई और वो जेल के पीछे
जी। फाइनली जी। वो अभी भी तीस हजारी में है। हाँ, तिहाड़ जेल में।
तिहाड़ जेल में है जी। लेकिन maliyana जो अगले दिन हुआ उसका कहीं कोई दस्तावेजी सबूत ही नहीं है, कोई मुकदमा ही दर्ज नहीं हुआ पीएसी के ख़िलाफ़, जबकि वहाँ आर डी त्रिपाठी नाम का एक व्यक्ति था जिसने ये जाकर के वहाँ हरकत की और अंजाम दिया और बहत्तर से ज़्यादा लोगों को मारा।
हम्म। हम्म।
और उसकी बर्खास्तगी की, की घोषणा मुख्यमंत्री थे उस वक्त वीर बहादुर उन्होंने की, लेकिन वो कभी बर्खास्तगी नहीं हुई और उन दोषी पीएसी वालों के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। एक मुकदमा सिर्फ ये दर्ज हुआ, कैलाश भारती वर्सेस अदर्स के नाम से वो जाना जाता है, कि दलितों ने मुसलमानों की बस्ती पर हमला किया और कुछ लोगों को मारा। और उसकी भी हालत ये है कि साल भर पहले तक उसकी एफआईआर गायब थी, 800 से ज़्यादा तारीख़ें पड़ चुकी हैं। तो हम, यानी मैं और विभूति नारायण राय ने ये तय किया कि जिस तरह से hashimpura में कुछ हद तक इंसाफ हुआ, कुछ हद तक इसलिए कि वहाँ जो पीड़ित परिवार थे उनको मुआवजा मिला और बड़ी रकम 25-25 लाख रुपया दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले के तहत
हम्म। maliyana की जो सर्वाइविंग फैमिलीज उनको सिर्फ चालीस हजार
चालीस हज़ार दिया गया। तो एक तो ये कि ये मामला कम से कम जो पीड़ित परिवार हैं maliyana के उनको मुआवजा मिले, और दूसरा ये कि ये जो दोषी पुलिसकर्मी थे, पीएसी वाले थे, उनको सज़ा मिले और ये रिकॉर्ड पे आए।
जी।
अब वो मुकदमा चल रहा है, पिछले साल दो साल तक तो कोविड की वजह से नहीं हो पाया था वो वहाँ, लेकिन पिछले साल वो उसको एडमिट किया गया। फिर हाई कोर्ट ने उस पर यूपी गवर्नमेंट से हलफनामा दाखिल करने के लिए कहा, यूपी गवर्नमेंट ने 800 पेज का हलफनामा दाखिल किया है, लेकिन वो पूरा झूठ का पुलिंदा है और उसका अब हमने जवाब दिया है।
जी।
तो हमको उम्मीद ये है कि जब ये मुकदमा चलेगा, पता नहीं कितने बरस मेरी ज़िंदगी में इसका फैसला हो पाएगा कि नहीं, लेकिन ये एक रिकॉर्ड रहेगा कि इस तरह की घटना हुई थी। और उसमें हमने मांग की है कि एसआईटी बनाई जाए, जैसे सिख विरोधी दंगों के लिए या गुजरात दंगों के लिए बनाई गई थी, वो इस पूरे मामले की जांच करे, क्योंकि जब तक पीएसी वालों के ख़िलाफ़ मुकदमा नहीं होगा, जिनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स मौजूद हैं, गन शॉट्स हैं, उसमें सारी सारे साक्ष्य मौजूद हैं। नंदिता अक्सर उस वक्त जानी मानी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और वकील थी, उन्होंने बहुत बेहतरीन डॉक्यूमेंटेशन किया है जो हमने इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश किया है।
जी।
तो पूरा फिट केस बनता है वो दोषी पुलिसकर्मियों के ख़िलाफ़, पीएसी वालों के ख़िलाफ़, और उसी आधार पर उनको भी hashimpura के पीड़ितों की तरह से मुआवजा मिले। एक इसके अलावा एक और घटना जो इस बीच में हुई, 22 और 23 मई की रात में जो लोग hashimpura, इमलियान और दूसरे मोहल्लों से इकट्ठे किए गए, उनमें 12 से ज़्यादा लोग मेरठ और फतेहगढ़ जेल में मारे गए।
हम्म।
उनके मुकदमे भी दर्ज हुए, उसमें जो दोषी लोग थे उन्हें सस्पेंड भी किया गया, लेकिन फिर वो मुकदमे कहीं आगे नहीं बढ़ पाए, वो हशब कर दिया गया मामला।
हम्म।
तो हमने उसको भी कहा है कि उसकी भी मामले की जांच हो, क्योंकि 12 वो लोग थे और 72 जो hashimpura में मारे गए, इन लोगों को इंसाफ मिल सके।
हम्म। जी। आ, हम वापस जाते हैं मेरठ के दंगों 1987 के बारे में समझने की। आ, एक तरह से कम्युनल टेम्पर फैलने लगा था उत्तर भारत में। क्या कितना बड़ा फैक्टर था उस समय? राम मंदिर का आंदोलन जोर हो रहा था और बाबरी मस्जिद के प्रोटेक्शन के लिए जो मुस्लिम गुट भी जो इकट्ठे हो रहे थे, तो एक तरह से तनाव बढ़ता जा रहा था। क्या यही कारण था? और मुझे याद है कि नौचंडी का मेला चल रहा था जब सबसे पहले अप्रैल के महीने में जब दंगा शुरू हुआ था और शब बारात का के दिन शुरू हुआ था।
के दिन ही हुआ था।
तो उसको ज़रा याद करके आज के लोगों को बताइए कि कैसे ये दंगे तो हिंदुस्तान में होते रहे हैं, तो कैसे ये कोई आम दंगा नहीं था, ये कुछ एक खास किस्म का दंगा था, कई सारे फैक्टर्स थे, जब बताएँ।
जी। बिल्कुल सही कहा आपने। और देखिए, मैं तो अलीगढ़ से आता हूँ जो बदनाम है दंगों के लिए, बचपन से दंगे देखे, लेकिन शहर के एक हिस्से में दंगा होता था और हम दूसरे सिविल लाइंस के इलाके में चादर तान के
जी। एक एक मिनट, मतलब संयोग की बात है, मैं भी इसी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ही बड़ा हुआ हूँ, आपको पता है, तो मैं भी दंगे देखता रहा हूँ, तो हमारे लिए कोई अजूबा नहीं था ये दंगा होना।
जी, रुड़की से। जी। जी। अजीब लेकिन वो लोकलाइज होते थे कि
हाँ, जैसे 1982 का जो मेरे रिपोर्टिंग ज़िंदगी में जो सबसे पहला जो 1982 मेरठ का जो दंगा था, तो जी।
जी। मेरठ का किया आपने। जी, तो वो उसके लोकल फैक्टर होते थे। लेकिन जब से ये अयोध्या में बाबरी मस्जिद का ताला खुला एक फरवरी सन छियासी, तो पूरे उत्तर भारत में और ख़ास करके उत्तर प्रदेश में सांप्रदायिक तनाव बिल्डअप होने लगा।
हम्म। जी। जी। जी।
और आप जानते हैं कि एक तरफ जहाँ भारतीय जनता पार्टी और उसके जो संघ परिवार के दूसरे संगठन हैं, उन्होंने उसे एक मुद्दा बनाया, बीजेपी ने तो पालमपुर रेजोल्यूशन में पास किया, और बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, इसके तमाम लोग बहुत आगे आए एग्रेसिव तरीके से।
जी। बात
उसके जवाब में मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी और कोऑर्डिनेशन कमेटी, जिसमें इमाम बुखारी, सैयद शहाबुद्दीन, ओवैसी, इनके पिताजी, और ज़फ़र याब जिलानी, आज़म खां, जावेद हबीब, ये एक लंबी मुस्लिम लीडरशिप थी।
दो अलग-अलग संगठन बने,
और ये जो मेरठ का दंगा हुआ 30 मार्च उन्नीस सौ सतासी को, आपको याद है, बोट क्लब पे मुसलमानों की एक बड़ी रैली हुई वो, और उस रैली
बहुत बड़ी रैली हुई थी। और ठीक एक बार और याद रहा तो उसके ठीक पहले दिसंबर 1986 में सैयद शहाबुद्दीन ने बहुत ही कॉन्ट्रोवर्शियली रिपब्लिक डे बॉयकॉट को बॉयकॉट करने का कॉल दिया था, जिसको बाद में उनको क्रिटिसिज्म होने के बाद उनको वो विड्रॉ करना वापस किया था।
कॉन्स्टिट्यूशन जी वापस लेना
तो एक तरह से कि ये कैसे लोग हैं, ये रिपब्लिक डे के परेड को और फंक्शन को बॉयकॉट करना चाहते हैं।
जी, और उससे भी ज़्यादा एक ये जो ओवैसी साहब के फादर थे, जो उस वक्त सलाउद्दीन ओवैसी साहब, उन्होंने मेरठ में जा कर के एक बड़ा विवादास्पद बयान दिया कि मुसलमानों ताकत पैदा करो, ताकत माँ के कातिलों से समझौता करा देती है।
जी, सलाउद्दीन ओवैसी साहब। जी।
तो साल भर पहले राजीव लोंगोवाल पे एक्ट हुआ था, तो उस उस तरह से तो इन सारी चीज़ों ने भी इस चिंगारी को भड़काने का काम किया।
जी, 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 जी।
लेकिन मेरठ में जो नौचंदी के वक्त में और शब बारात के दिन हुआ, वो एक मुंडन के ऊपर झगड़ा शुरू हुआ था कि वहाँ म्यूज़िक चलते, हाँ, लेकिन वो जब चला सत्रह अप्रैल को, मैं उस वक्त लखनऊ था और पोस्टेड लखनऊ से मैं दिल्ली आया, और मेरे एडिटर ने कहा कि अब तुम दिल्ली रहो, रोज़ हम सुबह को जाते थे, आप भी जाते थे और हम लोग शाम को आते थे तीन महीने तक।
जी। दंगे तो हमेशा ऐसे ही शुरू हो जाता है अचानक। हम्म। जी।
लेकिन ये मई का दूसरा तीसरा हफ्ता आते आते इस मामले ने दूसरा कलर ले लिया और कहा यह जाता है कि उस वक्त कांग्रेस की सरकार थी, चिदम्बरम साहब एम ओ एस होम थे, यूपी में वीर बहादुर चीफ मिनिस्टर थे कि, और वो मैंने उस वक्त रिपोर्ट भी किया है कि एक क्लोज डोर मीटिंग हुई जिसमें जो लोकल एमपी थी मोहसिना किदवई और कैबिनेट मिनिस्टर थी, उनको बाहर कर दिया गया और कहा गया कि भाई अब सबक सिखाना है।
जी। हम्म।
और उसके बाद हमने देखा कि उसके दूसरे या तीसरे दिन hashimpura होता है और maliyana होता है।
हम्म।
और राजीव गांधी उस वक्त प्रधानमंत्री थे, वो खुद गए थे वहाँ पर और उनके सामने बहुत सारी घोषणाएं हुई थी।
जी।
एक जस्टिस जी एल श्रीवास्तव कमीशन बनाया गया, उसकी रिपोर्ट आज तक नहीं सामने आ सकी।
एक सीबीआई की टीम भी की रिपोर्ट बनाई गई थी।
हमने एक सी सी बी सी I D ने भी किया था और एक जी ज्ञान प्रकाश कमेटी भी रिपोर्ट थी, लेकिन जी एल श्रीवास्तव कमीशन सिर्फ maliyana के लिए बना था।
जी।
तो हमने अपने पी I L में ये कहा कि भाई उसमें जो टेस्टिमनी दी गई और उसके आधार पे उन्होंने जो रिपोर्ट बनाई है उस पर आप कार्रवाई कीजिए ताकि इन लोगों को सज़ा मिल सके।
जी। हम्म।
लेकिन ये पूरा दौर अस्सी का दशक आप जानते हैं कि ये अयोध्या की नज़र हो गया, बाबरी मस्जिद वर्सेस राम जन्मभूमि कंट्रोवर्सी
हम्म। ये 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 वो दौर था जब हिंदुस्तान की राजनीति में, हिंदुस्तान के चुनाव में धर्म का प्रवेश होता है।
प्रवेश हुआ। और हमने देखते हैं कि जो दो सीटों वाली भारतीय जनता पार्टी थी चौरासी में, वो 89 में लगभग नब्बे सीटों तक पहुंच गई और बड़ा बूस्ट और जंप मिला खास करके उत्तर प्रदेश में। और उसके फ़ौरन बाद सन इक्यानवे में हम देखते हैं, दो साल बाद, क्योंकि डेढ़ साल में ही लोकसभा भंग हो गई थी, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपने बहुमत पर, अपने बल पर बहुमत वाली सरकार बनाई और लोकसभा में भी उसके बहुत सारे सांसद, जिनमें ज़्यादातर साधु सन्यासी थे, वीएचपी के लोग थे, वो जीते।
जी। की सरकार आ जाती। जी। तो हम आपसे समझना चाहते हैं कि सत्तासी में मेरठ का दंगा, तो आपने बताया कि किस तरह से कांग्रेस की मिलीभगत थी, कांग्रेस के नेताओं की मिलीभगत थी, कोई मे बी स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशनल फैसला नहीं था। आपने बहुत बड़ा शब्द इस्तेमाल किया, सबक सिखाना है। सबक किस चीज़ का, कोई गलती की हो तो सबक ना। लेकिन खैर मतलब आ, किसी भी कम्युनिटी, किसी भी मुल्क में जहां एक माइनॉरिटी कम्युनिटी होती है, इस तरह की भाषा एक तरह से वोकैबुलरी की आम हिस्सा बन जाती है कि माइनॉरिटीज़ को सबक सिखाना है, क्योंकि प्रिज्यूम किया जाता है माइनॉरिटी हमेशा ज़्यादा मांगता है और लोग उसको ज़्यादा देते हैं। तुष्टिकरण की राजनीति उस समय ये फ्रेज नहीं इस्तेमाल हुआ था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी करने लगी थी जब शाहबानो के जजमेंट पे। तो एक तरफ तो हम लोग कांग्रेस के रोल को अच्छी तरह जानते हैं, आपने भी बताया कि किस तरह से उन्होंने पहले मुस्लिम कंजर्वेटिव फोर्सेस के साथ उन्होंने थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया और उसके बाद हिंदुओं के प्रति बाबरी मस्जिद का ताला खोल के उनको वो खोल दिया। लेकिन ऑपोजिशन पार्टीज़ में ये वो दौर है जब राजीव गांधी की सरकार कोलैप्स कर रही है धीरे धीरे, बोफर्स का के आरोप आ, आ जाते हैं सामने। तो ऑपोजिशन का क्या रिएक्शन है communalism को अलग दूर रखने के लिए? भारतीय जनता पार्टी एक मेजर फोर्स के तौर पर ना उभर के आए, ये जो सेक्युलर ऑपोजिशन पार्टीज थे, जिन लोगों ने जनता पार्टी को सेक्युलरिज्म के मुद्दे पे भारतीय जनता पार्टी के जो प्रीसीडिंग पार्टी थी जनसंघ के लोग, उनको अलग किए थे, तो उनकी क्या रोल थी?
देखिए, उनका रोल ख़ासकर यूपी और बिहार में तो एक नज़रिए से देखें तो आप बहुत पॉजिटिव था और बहुत सही था, हेड ऑन उन्होंने लिया, ख़ास करके मुलायम सिंह यादव ने क्रांतिकारी मोर्चा बनाया, हालांकि उनके अपने लोक दल में विभाजन हो गया था और अजीत सिंह गुट अलग था और वो अलग, लेकिन उन्होंने लेफ्ट पार्टीज़ के साथ मिलकर के और जनता पार्टी के साथ ये मोर्चा बनाया और इनसे लड़े और कोई गठबंधन नहीं किया और पहले यूपी में और फिर बिहार में सरकार बनी जनता दल की।
जी। जी। बिल्कुल। हम्म।
और जब मुलायम सिंह की सरकार थी तो ये अयोध्या विवाद बहुत शबाब पे था और आपको याद होगा कि नवंबर 1990 में वहाँ गोली चली अयोध्या में, 16 कार सेवक मारे गए और मुलायम सिंह को मुल्ला मुलायम कहा गया। तो उसका एक रिएक्शन बहुत बड़े पैमाने पर हुआ, काउंटर प्रोडक्टिव जिसको कहते हैं, वो हुआ कि सेकुलरिज्म की बात करना मसलन मेजॉरिटी कम्युनिटी को चिढ़ाना था और उसका फ़ायदा बीजेपी ने हासिल किया कि उन्होंने उस मुद्दे पर गोलबंदी की कि देखिए हिंदुओं के साथ कितना जुल्म हो रहा है कि वो अपनी राम जन्मभूमि की बात करते हैं, उसके लिए आंदोलन चलाते हैं तो उन पर गोली चलाई जाती है और वो बात आज तक कही जा रही है और उसको आज तक कैश किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
अपोजिशन पार्टीज़ ने उस वक्त एक पॉजिटिव रोल के साथ इन लोगों के साथ मुकाबला किया, अपनी सरकार बनाई, लेकिन उनकी अपनी इनफाइटिंग की वजह से वो सरकारें नहीं चल रही। वीपी सिंह की सरकार इसी अयोध्या विवाद के चलते हुए आडवाणी जी की रथ यात्रा पे ख़त्म हुई और मुलायम सिंह की भी।
लेकिन जैसे सतासी में देवीलाल ने सरकार बनाई हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी को, तो एक तरह से तो भारतीय जनता पार्टी को सेकुलर फोर्सेस ने लेजिटिमाइज किया, क्या आपको ऐसा लगता है?
बिल्कुल अभी नहीं किया, ये सिलसिला सड़सठ से चल रहा है। पहली बार सड़सठ में इनकी अनटचेबिलिटी नॉन कांग्रेसिज्म के नाम पे जब नौ राज्यों में संवेद सरकारें बनी तब ख़त्म की गई।
जी।
लोहिया उसके सबसे बड़े लीडर थे।
जी।
और चौहत्तर में जयप्रकाश नारायण ने उनको क्रेडिबिलिटी दी कि अगर आरएसएस कम्युनल और फाशिस्ट है तो मैं भी कम्युनल और फाशिस्ट हूँ।
दीनदयाल उपाध्याय के साथ राम मनोहर लोहिया के जॉइंट स्टेटमेंट जारी होते थे सिक्सटीज में।
जॉइंट स्टेटमेंट हुए तो, और जनता पार्टी जो बनी जिसमें जनसंघ शामिल थी, तो वो उसको एक तरह से एक क्रेडिबिलिटी दी गई और ये कहा गया कि ये तो अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छ, मतलब सेकुलर लोग हैं, जबकि इन लोगों ने
जी। डेमोक्रेटिक फोर्सेस के लिए लड़ते, क्योंकि इमरजेंसी में भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बहुत इमरजेंसी के खिलाफ लड़ाई में शामिल थी।
ये लोग हाँ, लेकिन उन्होंने अपने एजेंडे को कभी नहीं छुपाया और इसी का नतीजा था कि दोहरी सदस्यता के सवाल पर, आरएसएस के सवाल पर जनता पार्टी में विभाजन हुआ।
जी।
मधु लिमये ने कहा कि जनता पार्टी का टूटना <laughs> ऐतिहासिक आवश्यकता है, क्योंकि वो इन लोगों ने कई तीन चार राज्यों में तो अपनी सरकारें बना ली थी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल और दिल्ली में, और तीन चार राज्यों में चौधरी चरण सिंह के लोकदल वाली सरकार थी, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार और उड़ीसा।
हम्म। जी जी।
तो जब ये लगा जनता पार्टी के लोगों को, खास करके सेकुलर लोगों को, कि अपना कम्युनल, और उसी वक्त में अलीगढ़ और जमशेदपुर के भयानक दंगे हुए और उन दंगों में भी संघ की भूमिका आई थी।
हम्म।
तो लेकिन ये हुआ कि भारतीय जनसंघ और जन बाद में बनी भारतीय जनता पार्टी ने ये सीख लिया कि कोalition के ज़रिए से दूसरे विपक्षी दलों की मदद से गैर कांग्रेसवाद के नाम पे किस तरह से सत्ता कब्जा किया जा सकता
hashimpura और maliyana, ये दोनों जो हैं ये सांप्रदायिक दंगे नहीं थे।
जी। जी।
सांप्रदायिक दंगे हिंदुओं ने नहीं हमला किया था hashimpura पे, और ना ही हिंदुओं ने, हालांकि maliyana में भी हिंदू थे, दलित कम्युनिटी काफ़ी थे, हालांकि उनके लोग थोड़े बहुत इन्वॉल्व थे जो हमले हुए थे मुसलमानों पे, लेकिन इतने बड़े नहीं। ये पूरी तरह से PAC driven massacre of Muslims था।
जी।
ऑपोजिशन पार्टीज का इस पे क्या रिस्पॉन्स था?
अपोजिशन पार्टीज के सारे लीडर उस वक्त गए। वीपी सिंह उस वक्त जन मोर्चा के नेता थे, वो भी maliyana गए, बना था और उसके फ़ौरन बाद वो वहाँ गए।
जन मोर्चा दंगों के दौरान ही गठन हुआ। जी।
और इसके अलावा बाकी जो जनता पार्टी या कांग्रेस एस या लोक दल के लोग थे वो बराबर गए। ख़ुद मुलायम सिंह यादव, जनेश्वर मिश्रा वगैरह ये लोग गए और ये लोग वहाँ के मुसलमानों को, मेरठ की जनता को ये आश्वासन दे करके आए कि हम जब सत्ता में आएंगे तो इनके ख़िलाफ़ जो दोषी लोग हैं कड़ी कार्रवाई की।
हम्म।
बदकिस्मती ये कि मुलायम सिंह यादव की दो तीन बार सरकार बनी उस दंगों के बाद 89 ऑनवर्ड्स, बहुजन समाज पार्टी की भी दो तीन बार सरकार बनी, उन्हों का भी ये कहना था, बीएसपी बहुजन समाज पार्टी वही, तो जब और बीजेपी की भी बनी, तो बीजेपी से तो उम्मीद नहीं थी कि वो कोई कार्रवाई करती, लेकिन ये जो सेकुलर पार्टियां थीं और कांग्रेस पार्टी की सरकार केंद्र में भी बनी इक्यानवे से छियानवे और फिर बाद में 2004 से 2014 तक, कोई ऐसा काम नहीं हुआ जिससे ये लगता कि ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो अपने आप को सेकुलर कहती हैं वो आ, ये कम्युनल आउटरीच के ख़िलाफ़ ऐसे मामलों में कोई फैसला ले पाई या कोई निर्णयात्मक कार्रवाई कर पाई।
जी। बीएसपी की भी सरकार बनी। हाँ। जी। हम्म। तो इसके पीछे क्या आपको कारण लगता है कि इन पार्टीज ने क्यों नहीं किया? क्या ये कम्युनल फोर्सेस के साथ कॉम्प्रोमाइज कर चुके थे?
नीलांजन जी माफ़ करें, आ, मुझे उन्नीस सौ चौरासी से जो मैं कांग्रेस पार्टी का चरित्र देख रहा हूँ, बल्कि उन्नीस सौ अस्सी से, और मैं तो भुक्तभोगी रहा हूँ, श्रीमती इंदिरा गांधी के ख़िलाफ़ एक लेख लिखा था मैंने कश्मीर के चुनावों के बाद, उस पर सेडिशन का मुकदमा पच्चीस साल तक जी जी चला।
तिरासी का जो केस हुआ। तो आपके खिलाफ तिरासी में लिखे हुए उसके सेडिशन का केस चला।
सेडिशन का केस तिरासी में हुआ और वो 2007 में जाकर के दिल्ली हाई कोर्ट से हम बरी हो पाए। लेकिन जो कांग्रेस पार्टी थी उसने जो एक राइट विंग की पॉलिटिक्स शुरू की, इंदिरा गांधी जब दोबारा सत्ता में आती हैं तो उनका पूरा चरित्र बदल जाता है।
जी।
वो उनका मुकाबला एक तरह से होने लगता है कि भारतीय जनता पार्टी या जनसंघ जो उसकी थी उसको कोई स्पेस ना मिल पाए और उस स्पेस को वो खुद ले लें। और उसी के चलते हुए आप देखेंगे कि पंजाब की समस्या, ऑपरेशन ब्लू स्टार का होना और जम्मू कश्मीर का पूरा, और फिर चौरासी में जिस तरीके से चुनाव लड़ा कांग्रेस पार्टी ने, वो अफसोस की बात यह है कि एक सेकुलर पार्टी का चुनाव नहीं था वो बहुत, और उसमें सारे आरएसएस के लोगों ने मदद की, वाजपेयी जैसे लोग चुनाव हारे, और बाद में शाहबानो वाले मामले में उन्होंने ऐसा लगा कि मुसलमानों के साथ कुछ अपीजमेंट किया है, लेकिन फ़ौरन ही अयोध्या कर दिया।
जी। जम जम्मू कश्मीर का?
अब दिल्ली में भी आपकी सरकार, यूपी में भी आपकी सरकार, अयोध्या के ताला खुलता है, तीन दिन पहले वहाँ दूरदर्शन की टीम पहुँच जाती है। उसके बाद आप 89 में चुनाव जो शुरू करते हैं वो फैज़ाबाद अयोध्या से करते हैं, कहते हैं हम रामराज लाएंगे, और डिस्प्यूटेड साइट पे विश्व हिंदू परिषद के साथ समझौता करके आप चुनाव की आ, का ऐलान करते हैं। और वो दिन है और आज का दिन है कि कांग्रेस पार्टी ना तो बिहार में पनप पाई और ना यूपी में।
मेरे ख्याल से अगर हम इसको आगे देखें तो शायद सतासी का जो दंगा था मेरठ में अप्रैल से लेकर जून तक, उसके बाद में जो और जो राजनीतिक घटनाएं हो रही थी देश में जो अलग अलग जगह पे, और जो करप्शन के जो चार्जेस राजीव गांधी सरकार के तरफ आ रहे थे, विश्वनाथ प्रताप सिंह को की पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी, बाकी जो सेकुलर ऑपोजिशन पार्टीज थे वो भी उनके साथ आ रहे थे, उनके साथ समझौता करते हैं, यहाँ तक कि लेफ्ट पार्टीज भी इस प्रोसेस को वेलकम कर रहे थे क्योंकि उनको लग रहा था कि कांग्रेस को रिप्लेस करने वाला कोई, तो वो एक तरह से hashimpura और maliyana एक तरह से टर्निंग पॉइंट बन जाता है हिंदुस्तान की राजनीति का।
वो पीरियड यकीनन, और वहाँ से लेके भागलपुर तक, भागलपुर का तो 89 श्री राम यात्रा हुआ, वो तो मेरठ और इससे भी हत्याओं के बड़ा बड़े लार्ज स्केल पे था।
जी, भागलपुर 89 में जब रामशिला यात्रा के दौरान जब दंगा होती है। जी, मतलब नंबर के अगर हम डेथ टोल के हिसाब से बात करें तो भागलपुर ज़्यादा था।
जी, कई गुना ज़्यादा बड़ा था।
हाँ
लेकिन उसी के साथ ये हुआ कि कांग्रेस का फेट सील हो गया और वो नहीं इमर्ज कर पाई।
जी।
दूसरी चीज़ जो आपने कहा वीपी सिंह ने कि लेफ्ट ने और राइट ने सपोर्ट करके सरकार बनाई, क्योंकि कांग्रेस का भ्रष्टाचार उस वक्त लोगों को लगा कि ये सबसे बड़ी बीमारी है।
जी। मेरे ख्याल से जो आप बोल रहे थे कि जो ऑपोजिशन के लीडर गए थे maliyana में उस इंसिडेंट के बारे में आप इस कार्यक्रम के रिकॉर्डिंग के पहले बता भी रहे थे आपके पर्सनल एनेक्डोट, तो वो एक तरह से 89 का ऑपोजिशन फ्रंट था, एंटी कांग्रेस फ्रंट था कि उसमें लेफ्ट वामपंथ के भी लोग थे, उसमें दक्षिणपंथी भी लोग थे और तमाम लोग थे।
जी बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन उसमें तमाम लोग थे और उसमें उन्होंने ये भूल गए, बाद में इस गलती को महसूस किया, क्योंकि फिर हमने देखा कि लेफ्ट पार्टीज़ ने कहा कि भ्रष्टाचार के मुकाबले सांप्रदायिकता ज़्यादा गंभीर है, तो फिर वो सांप्रदायिकता पे उन्होंने स्टैंड लिया और उसके बाद से राजनीति बदल गई।
जी। जी। जी।
जो नॉन कांग्रेसिज्म की पॉलिटिक्स होती थी वो नॉन बीजेपी की पॉलिटिक्स होने लगी और उसी के चलते वाजपेयी जी ने जब तेरह दिन की सरकार बनाई तो उन्हें कोई समर्थन नहीं मिला और उन्होंने भी वो गठबंधन बनाया कि जो अपने समर्थन वाला था और कांग्रेस विरोधी था।
जी।
और उसके बाद से जो राजनीति हम देख रहे हैं वो एक तरफ कांग्रेस लेड मोर्चा दिखाई देता है जिसके साथ कभी लेफ्ट खड़ा होता है, कभी नहीं होता, कभी समर्थन वापस ले लेता है, और दूसरी तरफ बीजेपी के साथ।
जी।
अब बीजेपी अपने आप को उस स्थिति में ले आई है कि उसे गठबंधन की ज़रूरत नहीं है। आज आप देखेंगे अकाली दल भी उसके पास साथ नहीं है जो उसके साथ था, शिवसेना भी उसके साथ नहीं है, मेरे ख्याल में एक दो छोटे मोटे दल कोई हों तो वो हों।
जी।
तो बीजेपी ने अपना एजेंडा बहुत स्पष्टता के साथ सेट कर दिया और मेजॉरिटी कम्युनिटी को ये कन्विंस कर दिया कि वो उनके हितों की बात करती है और वो उनके हितों के लिए लड़ेगी और उसके लिए चाहे जितनी कीमत चुकानी पड़े वो लोग उसको मारे। उत्तर प्रदेश में गंगा से लाशें पट गईं, हाँ, गंगा में लाशें पट गईं और कोविड के समय, और उसके बाद हम देखते हैं कि थम्पिंग मेजॉरिटी के साथ बीजेपी आती है और एंटी इनकम्बेंसी।
जी। कोविड के समय की बात करें, हाँ। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि आपने जिस तरह से समझाया कि हिंदुस्तान में जिस तरह से राजनीति ने एक मेजॉरिटेरियन टर्न लिया है और ख़ासतौर से उत्तर प्रदेश में जो टर्न लिया है, भारतीय जनता पार्टी का राइज, बाकी पार्टीज या तो बीजेपी के मैदान के हिस्से में ही खेले और उनको जो क्रम्स मिल जाए, इस सारी की सारी को अगर हमको पर्सपेक्टिव में समझना है तो हमको hashimpura और maliyana और उसके रिएक्शंस और उसका 360 डिग्री व्यू लेना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, लेकिन उसके साथ साथ जो एक जुमला आपने इस्तेमाल किया था बीच में, जो मेजोरिटेरियन communalism है, ब्लेटेंट मेजोर, वो उसमें ये सारी चीज़ें जुड़ जाती हैं।
जी।
अब आप ये देखिए कि कश्मीर में धारा 370 हटाई गई, कोई चेंटी नहीं मरी, कांग्रेस पार्टी के आधे लीडर उसके समर्थन में खड़े हुए नजर आए। अब
यूएपीए को अमेंड किया गया, किसी ने नहीं अपोज किया।
किसी ने नहीं किया, या
सीएए आया, उसके खिलाफ किसी ने नहीं बोला।
या अयोध्या पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया, एक्सेप्टेंस हो गई, कोई उसका नहीं ऐसे अब तो आप लगातार उस एजेंडे को एक्सेप्ट करते जा रहे हैं और कोई पॉलिटिकल पार्टी अनफॉर्चुनेटली उसको हेड ऑन लेकर के ये नहीं कह रही है कि भाई ये गलत काम हो रहा है, ये आप पाकिस्तान बनाने की तैयारी है हिंदुस्तान को।
अब बनारस में देखिए जो कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं।
आ, पाकिस्तान का क्या हासिल हुआ ये हमने देखा कि मेजॉरिटी communalism वहाँ उसने जब एक स्टैंड लिया तो दो टुकड़े हो गए मुल्क के, बांग्लादेश अलग बना।
जी। जी।
और यहाँ आप आज विभाजनकारी नीति इतनी बना रहे हो कि इस देश के माइनॉरिटीज़ को, जिसमें मुसलमान और ईसाई तो पहले से शामिल थे, अब सिखों को भी शामिल कर लिया गया, उनको आपने ये एहसास करा दिया कि ये मुल्क उनका नहीं है या वो इस मुल्क में नंबर दो के शहरी हैं, नंबर एक के शहरी नहीं है। और अब आप हज़ार साल की इतिहास बदल लीजिए, पाँच सौ साल का बदल लीजिए, तो फिर बात तो बहुत दूर तक जाएगी।
जी।
शुक्रिया कुर्बान साहब, आपने मतलब बहुत महत्वपूर्ण बातें पे, बात पे और एक बहुत ही गोरी चैप्टर हिंदुस्तान की राजनीति पे हमारे साथ बहुत अच्छी तरह से डिस्कस किया। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को भी hashimpura और maliyana के बारे में समझ में आया होगा कि आज हिंदुस्तान में जो कुछ हो रहा है उसका काफ़ी कुछ की जो बुनियाद है वो हमको meerut के 1987 के जो दंगे थे अप्रैल के महीने से लेके जून तक, उसके बीच में उन इंसिडेंट्स को जाके आप फिर से देखेंगे तो बहुत नए तरीके से समझ पाएंगे।
बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।